आज मैं आपके साथ में हरे प्याज के पत्ते की बहुत ही शानदार रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और हम सभी जानते हैं कि हमारे हेल्थ के लिए कितनी अच्छी है, जो कि सर्दियों के मौसम में बहुत आसानी से मिल जाती है। तो चलिए देर ना करते हुए जय माता दी दोस्तों, मैं Reetu Shukla आपका अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ। तो ये मैंने आधा किलो प्याज के पत्ते को काट के अच्छी तरीके से धुल के रख लिया है। तो इसके साथ में हम बहुत ही स्वादिष्ट सी सब्ज़ी की रेसिपी आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। एक कढ़ाई हमने गैस पे चढ़ा दी है, जिसमें दो चम्मच तेल हमने डाला है। तो सरसों का तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका था तो हमने आधी छोटी चम्मच जीरा डाला है और इसे बहुत अच्छी तरीके से तड़कने देंगे जब तक कि इसका रंग सुनहरा ना हो जाए और तेल में इसका अच्छा सा फ्लेवर ना आ जाए। तो तेल में इसका अच्छा सा फ्लेवर आ चुका है तो इसमें हम चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डालेंगे, जो कि हमने साबुत डाली है। आप चाहे तो काट के डाल सकते हैं, पर इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये भी अच्छी तरीके से जब सुनहरे हो जाएँगे तो हम इसमें दो हरी मिर्च काट के डालेंगे। तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो देखिए मिर्च और लहसुन बिल्कुल अच्छी तरीके से तेल में अपना फ्लेवर छोड़ चुके हैं। तो एक बड़े साइज़ का आलू जिसे हमने रफली काटा था, उसे हम इसमें डाल के थोड़ी देर के लिए अच्छी तरीके से भुनेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, बस हल्का सा कलर चेंज करना है। तो बस देखिए ये थोड़ा सा भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें जो हमने हरे प्याज के पत्ते को काट के रखा था, वो हम इसमें डाल देंगे। तो ये हमने हरे प्याज के पत्ते को अपने डाल दिया है। अब इसे आलूओं के साथ में, लहसुन के साथ में बहुत अच्छी तरीके से हमें मिलाना है हल्के हाथों से, ताकि ये पत्ते अच्छी तरीके से लहसुन और मिर्च के साथ में मिल जाएँ। तो इसे मिलाने के बाद में हम अच्छी तरीके से थोड़ी देर के लिए इसे ढक के पकने देंगे, ताकि ये अपने पानी को छोड़ दे और अच्छी तरीके से उसमें पके। तो चलिए हम देख लेते हैं, इसने पानी छोड़ दिया है और ये अच्छी तरीके से पक भी रहा है। तो अब थोड़ी देर के लिए हम इसे खुले में पकाएँगे। तो बस अच्छी तरीके से चला दिया है हमने। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर कटा हुआ डालेंगे। तो टमाटर डालने के बाद में भी हम अच्छी तरीके से इसे मिलाएँगे प्याज के पत्ते और आलू के साथ में। तो जब हमने टमाटर डाल दिया तो चलिए कुछ सूखे मसाले भी डाल देते हैं इसमें। तो ये आधी छोटी चम्मच हल्दी हमने डाली है। एक छोटी चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। और इसमें हमने एक चम्मच लाल मिर्च कुटी हुई डाली है। अगर आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, अगर बच्चे खा रहे हो तो। अब इन सभी मसालों को हम अच्छी तरीके से प्याज के पत्तों के साथ में भुनेंगे कुछ थोड़ी देर के लिए। तो इसे इसी तरीके से खुले में हमें थोड़ी देर के लिए भुनना है। तो हमें इसे इतना पकाना है कि अच्छी तरीके से पूरा पानी इसका सूख जाए और आलू अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए हम नमक डाल देते हैं। नमक स्वाद के अनुसार डालना है। जब हम नमक डाल देंगे तो ये वापस से थोड़ा पानी छोड़ेगा और बहुत अच्छी तरीके से पक जाएगा मसालों के साथ में।
तो नमक डालने के बाद में हम अच्छी तरीके से इसे मिला देंगे। बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार होती है इसकी, बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है और बहुत कम तेल मसालों के साथ में बनती है तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप इसे। तो देखिए इसका पानी पूरा सूख चुका है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो चलिए एक प्लेट में हमने निकाल लिया है, हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। गर्मा गर्म रोटी के साथ खाइए, चावल दाल के साथ खाइए, पूरियों के साथ खाइए, सबके साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और इन्हें बनाना बहुत आसान है, दो से चार मिनट में बनकर तैयार हो जाती हैं। तो इस सर्दियों में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय माता दी दोस्तों।